Hey guys, welcome back to Sartaz sir की क्लास। आज के दिन एक बार फिर से आपके लिए ढेर सारे ऐसे कमाल कमाल के वाक्य लेकर आया हूं जिन्हें सीखकर आपके इंग्लिश में बहुत सारे चांद लग जाएंगे, आपको मजा आएगा और साथ ही साथ आपकी इंग्लिश ट्रांसलेशन और भी मजबूत हो जाएगी। अब ये छोटे छोटे वाक्य होते हैं ना जो देखने में भले ही छोटे लगे, ले चलो, ले आओ, दिला लाओ, Khila lao, पकड़ लाओ, उला लाओ। अब ये जो वाक्य होते हैं ये हिंदी में तो बड़ी आसानी से निकल जाते हैं, लेकिन इनके इंग्लिश बनाने में हवा संट हो जाती है। बट डोंट वरी, आज मैं आपको ना सिर्फ इनकी इंग्लिश ट्रांसलेशन सिखाऊंगा बल्कि इन जैसे ढेर सारे वाक्य आप बना पाए इसलिए इनका स्ट्रक्चर और एग्जाम्पल भी आपको बताऊंगा। अब ये सारी जानकारी पाने के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी कि इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रोज आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और आज के दिन मैं आपको सिखाता हूं कमाल कमाल के इंग्लिश के सेंटेंसेस बनाना, उनकी हिंदी मीनिंग और एग्जांपल भी सीखेंगे। एक एक करके सुनो, बहुत काम के हैं। पहला वाला है मुझे ले चलो, मुझे ले चलो। अब कहां ले चलो भैया, वो देखो देखो सुनो, कहीं पर भी, जैसे मुझे मॉल ले चलो, मुझे अस्पताल ले चलो, मुझे घर ले चलो, मुझे सिनेमा हॉल ले चलो, मुझे ले चलो। अब यहां पे इस तरीके के वाक्य कहीं पर भी आ जाएं तो इन्हें बनाने के लिए एक छोटा सा फॉर्मूला याद कर लो और वो है take me to, take me to. अब टू के बाद बस आपको उस जगह का नाम भरना, मतलब कितना बना बनाया फॉर्मूला दे रहा हूं आपको। टू के बाद आपको सिर्फ उस जगह का नाम भरना है जहां ले जाने की बात हो रही है, जहां जाना चाहते हैं। जैसे मुझे मॉल ले चलो, तो इंग्लिश होगी take me to the mall, take me to the mall. अब मॉल हटा के आप नाम लगाओ जगहों के। मुझे अस्पताल ले चलो, take me to the hospital. मुझे पार्क ले चलो, take me to the park. मुझे यहां ले चलो, वहां ले चलो, इसे ले जाओ उठा के, सही है। तो याद रखना इस तरह के वाक्य ऐसे बनेंगे। नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नेक्स्ट वाला है Bula lao, Bula lao. अब देखो ये भी हम अपनी डेली लाइफ पे कितना यूज करते हैं। उसे Bula lao, मामा जी को Bula lao, आंटी जी को Bula lao, अरे सबको Bula lao, मोहल्ले वालों को। तो किसी का भी बुलाना हमें क्या है, किसी को भी बुला, आप तो बनाना सीख लो। इसे इंग्लिश में कहेंगे कॉल आउट, कॉल आउट। अब कॉल और आउट के बीच में आपको उनका नाम या उनका ऑब्जेक्टिव केस भरना है जिन्हें बुलाने की बात हो रही है। जैसे उसे Bula lao, उसे Bula lao. अब उसे लड़का है तो हिम, लड़की है तो हर, माना कि लड़का है, उसे Bula lao, call him out, call him out. या फिर जैसे अंकल चाचा जी को बुला लाऊं, बस मेरा टाइम करीब आ लिया, चाचा जी को टाइम करीब मतलब ट्रेन का, ट्रेन छूट रही है ना, चाचा जी के बाद टिकट है इसकी बेचारे की, चा, चाचा जी को बुला लाओ, call call uncle out, call uncle out, ऐसे। तो अब आप ढेर सारे बनाओ, मस्ती में रहो, ऐसे ढेर सारे वाक्य। नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है ले आओ, ले आओ। अब कोई भी चीज बाहर से मार्केट से लाने की बात होती है, ले आओ बोलते हैं उसे। जैसे पिज्जा ले आओ, हरा धनिया ले आओ, पैसे ले आओ, अरे सब्जी ले आओ। तो कहीं पर भी आपको कोई चीज ले आओ कहनी है तो आपको इसे इंग्लिश में बोलना पड़ेगा fetch the, fetch the.
बस अब आपको द के बाद उस चीज का नाम बता बोलना है इंग्लिश में जिसे लाने के लिए आप कह रहे हैं। चलो बना लेते हैं। जैसे हाँ, आप पिज्जा Le ao, पिज्जा Le ao, तो इंग्लिश होगी fetch the pizza, fetch the pizza, ऐसे हो गया। अब हरा धनिया Le ao, सब्जी Le ao, fetch the vegetable, fetch the mobile, ये वो मंगा के छोड़ दो बाहर से सारी चीजें, याद रहेगा। नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है Khila lao। ओए होए, ये वाला वाक्य बड़ा पसंद आएगा आपको, Khila lao। अब क्या Khila lao भैया? अरे खास तौर पे जैसे घर में महिलाएं होती है, मुझे गोलगप्पे Khila lao, हस्बैंड से कहती है। बच्चे होते हैं, पापा मुझे बर्गर Khila lao, हमें पिज्जा Khila lao। अब जो है Khila lao, अब कोई भी चीज आप कहना चाहते हैं या आप दूसरों को बोलिए, अपने बच्चों को सिखाइए, बेटा देखो Khila lao, जब भी मुझे बोलना हो ना तो ऐसे बोलना, गोलगप्पे Khila lao, टिक्की Khila lao, चाट Khila lao, भटूरे Khila lao, बस खत्म हो गए, इतना पूरे जंक फूड ही बनोगे। तो आप इसके लिए क्या कहेंगे? इसके लिए एक छोटा सा फॉर्मूला है और वो है टेक मी टू ईट। रुक जाओ, टेक मी टू ईट। बस अब इस ईट के बाद आपको उस चीज का नाम लिखना है। चीज मतलब ये नहीं पनीर का नाम लिखना, पनीर को भी चीज बोलते हैं इंग्लिश में। उस चीज का नाम लिखना है जो आपको खानी है, जिसके लिए आप कह रहे हैं Khila lao। बनाते हैं, जैसे मुझे कहना है मुझे गोलगप्पे Khila lao, मुझे अरे भैया वो चलो वहां पर बड़ी अच्छी दुकान है, वहां गोलगप्पे खाने, मुझे प्लीज गोलगप्पे Khila lao, मुझे गोलगप्पे Khila lao। तो इंग्लिश होगी टेक मी टू ईट गोलगप्पे, टेक मी टू ईट गोलगप्पे। अब गोलगप्पे को इंग्लिश में गोलगप्पे कह सकते हैं, हमने हमें इतने दिमाग नहीं है हमारे पास क्यों ढूंढे, फायदा ही क्या है गोलगप्पे को, वैसे इंग्लिश में बोलेगा तो थोड़ी इंग्लिश में चेंज करके दे देगा गोलगप्पे। अब आप बनाओ take me to eat pizza, take me to eat burger, take me to eat ये और वो, बनाओ, कितने काम का है ये। आओ नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है Dekh ao, Dekh ao। अब ये Dekh ao कैसे? अरे फिल्म आई है नई, फिल्म Dekh ao, अरे मेला लगा हुआ है हम लाल के लिए, मेला Dekh ao। अरे भैया तो अंकल जी बीमार हैं, जाओ अंकल जी को Dekh ao। तो Dekh ao किसी को भी, इसे इंग्लिश में कैसे बनाएंगे? इस तरह के वाक्य बनाने के लिए आपको एक छोटा सा फॉर्मूला चाहिए और वो है watch out, watch out. अब इसके बाद उस चीज का नाम या उस व्यक्ति या उस फिल्म या उस जगह, जो भी आप कहना चाहते हैं जिसे Dekh ao, watch out नाम। चलो बनाते हैं। जैसे अरे दृश्यम 2 आई है भाई साहब, बड़ी अच्छी फिल्म है, मेरी फेवरेट, दृश्यम 2 Dekh ao। अरे जाओ भैया अभी वीडियो देख के जाना, पर दृश्यम 2 Dekh ao, watch out Drishyam 2, watch out Drishyam 2। अरे मेरी पिछली वीडियो देखी आपने, वो देखाओ, watch out my previous video. खैर चलो, तो इस तरह से कोई भी चीज Dekh ao, watch out और फिर नाम। आओ अब अगला वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है Maan jao, Maan jao। अब क्या चीज मनाने की बात हो रही है सुनो। अब देखो कोई भी चीज के लिए आप कहें Maan jao, जाने के लिए Maan jao, अरे बैठने के लिए Maan jao, भाई शादी के लिए Maan jao यार, इसके लिए तो मान ही जाओ भाई सही, ये तो काम अच्छा काम है। या फिर अरे वहां चलने के लिए Maan jao यार, तुम तो नखरे दिखा रहे हो। अब ये कैसे बोलेंगे किसी काम के लिए Maan jao, तो आप इसे इंग्लिश में कहेंगे plz agree to, plz agree to. अब उस टू के बाद इंग्लिश में उस काम का नाम जिसके लिए आप मना रहे हैं। जैसा आप कहना चाहते हैं अरे बैठने के लिए Maan jao यार, तुम तो बैठ ही नहीं रहा, खड़े खड़े ही हो, बैठने के लिए Maan jao। चलो बैठने के लिए Maan jao, plz agree to sit, बस plz agree to sit. अरे जाने के लिए Maan jao, plz agree to go यार। अरे फिल्म देखने के लिए Maan jao, plz agree to watch movie. अरे यार प्लीज प्लीज उससे बात करने के लिए Maan jao, वो अच्छा लड़का है, plz agree to talk him, वगैरह वगैरह। इस तरह से आप बना सकते हैं ऐसे सेंटेंसेस। नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है Sath lelo, Sath lelo. ये वाला सेंटेंस भी बहुत यूजफुल है, खासतौर पे काम आता है जब हम घर से बाहर जाते हैं तो हम उस वक्त कहते हैं अरे मोबाइल Sath lelo, मोबाइल छूट रहा है, मोबाइल Sath lelo. अरे यार वो थैला Sath lelo, बाहर पन्नी बैन हो गई है, थैला Sath lelo. अरे यार बच्चा Sath lelo. अब बच्चे को Sath lelo, बच्ची को Sath lelo, थैला ले लो साथ, मोबाइल ले लो, इसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? इस तरह के वाक्य बनाने के लिए आपको चाहिए take along, take along. अब इस take along के बीच में आपको उस चीज या उस बच्चे या जो भी चीज कह रहे हैं ना Sath lelo, उसका नाम लिखना है जिसे आपको कहना है Sath lelo. चल हम मोबाइल ही ले लेते हैं, यही आजकल जिंदगी सी धर रहा है, बाहर जाते हुए घर पे भूल जाए तो चाहे ट्रेन छूट जाए घर भाग के आएगा पहले, क्योंकि उसकी पोल जो खुल जाएगी। सो, मोबाइल Sath lelo, मोबाइल Sath lelo, वैसे मोबाइल काम आएगा देखो रास्ते में, मोबाइल Sath lelo, फिल्म देखते हुए चलेंगे, वीडियो वीडियो बनाएंगे। मोबाइल Sath lelo, take the mobile along, take the mobile along. बच्चे के Sath lelo, take the child along. अरे राहुल को Sath lelo भैया, बहुत बढ़िया लड़का है, उसे रास्ता पता है, टेक राहुल अलोंग, ऐसे है ना। अब आप इस तरह के वाक्य खूब बनाओ। आओ नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है Chhor jao, Chhor jao. अब ये भी बहुत बढ़िया है। अभी इस कह रहे थे Le chalo, है ना, Sath lelo, साथ ले चलो। अब कुछ चीजें ऐसी भी होती हैं जिससे कहते हैं Chhor jao, अरे मोबाइल Chhor jao, मोबाइल की क्या जरूरत है, अबे ना ना मोबाइल नहीं छोड़ूंगा, हार्ट अटैक आ जाएगा। अरे ये थैला Chhor jao, यहीं Chhor jao, जाओ पहले घुमाओ, ले जाना यहाँ से, कार Chhor jao यहीं पे, अरे बच्चा कहे ना रो रहा है, यहीं Chhor jao, जाओ आप घूम के आओ, तो Chhor jao। इसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? इसे इंग्लिश में बोलेंगे leave home, leave home. लेकिन इस लीव और होम के बीच में आपको उस चीज का नाम या उस व्यक्ति या बच्चा जो भी है जिसको Chhor jao की बात हो रही है, लिखना है उसका नाम जिसे छोड़ना है। अच्छा एक चीज और, यहां पे leave home आ गया। अब होम क्यों आया? हिंदी में तो खाली लिखा Chhor jao, तो ये तो नहीं लिखा कि घर में Chhor jao। तो ज्यादातर ये सेंटेंस घर के लिए यूज होता है, Chhor jao। जैसे हम कहीं बाहर जा रहे हैं तो घर में, यानी ये चीज पीछे Chhor jao घर के, तो इसीलिए होम लगाएंगे। अगर कहीं और छोड़ने की बात हो रही है तो आप होम हटा के एडजस्ट कर लेना। चलो leave home. अब जैसे कहना मोबाइल Chhor jao, भाई मोबाइल बच्चा गेम खेल लेगा, रोएगा तुम्हारा, हम कहां से चुप कराएंगे, इसे गेम मुंह पे मारेंगे इसके। मोबाइल Chhor jao, leave the mobile home, leave the mobile home. At home भी कर सकते हैं, मुझे पता है प्रीपोजिशन लगानी है, लेकिन आप चाहें तो स्लैंग इंग्लिश में एट हटा भी सकते हैं, खाली लीव द मोबाइल होम। अरे राहुल को घर Chhor जा, राहुल यहीं रहेगा, राहुल कहीं नहीं जाएगा, लीव राहुल होम, ऐसे। आओ नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है ao, ao। अरे नहीं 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 बुला नहीं रहा हूं, अरे कैमरा है भैया, अब नहीं आ पाओगे, रुक जाओ।
आओ मतलब को, कोई काम करने के लिए जब हम कहें किसी से आओ खेलें, आओ पढ़ें, आओ चलो नाचें, आओ चलो बैठें, आओ चलो लूडो खेलें, आओ चलो कैरम खेलें, तो जब हम किसी को कोई काम करने के लिए अपने साथ बुलाते हैं, आओ खाना खाएं, ठीक है, ये भी हो गया, आओ रेस्टोरेंट चले, तो वहां पे हम इंग्लिश में क्या लगाएंगे? तो ऐसे वाक्य बनाने के लिए आपको जरूरत होगी लेट्स की। लेट्स, जैसे आओ चलें, let's go, आओ बैठे, let's sit, आओ चलो पतंग उड़ाए यार छत पे, let's fly kite, ऐसे खूब सारे बनाओ यार। अब लेट्स, आओ वीडियो को लाइक करें, let's like the video. देखो इतनी देर हो गई, वीडियो को लाइक जरूर कर देना यार, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आओ अब नेक्स्ट वाला देखिए। और भैया नेक्स्ट वाला है लो हो गया, लो हो गया। अब यहां पे तो है लो हो गया, आप लो के साथ कोई भी वाक्य लगा सकते हैं, जैसे लो पक गया, लो टूट गया, लो सज गया, घर सजाना था, लो सज गया जी, सज गया, ठीक है। तो यहां पे आप कैसे बनाएंगे, पहले इसे ले लेते हैं, लो हो गया। इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला है here it's done, here it's done, ऐसे। अब आप इस डन को हटा के अलग-अलग चीजें ट्राई कीजिए। लो पक गया, आ जाओ, किस किस को ठूसना, आ जाओ बेटा, आ जाओ भल्ले बेटा। तो लो पक गया, here it's cooked, here it's cooked, third form. अब इस तरह से आप लो बन गया, लो टूट गया, लो गिर गया, लो फट गया, लो हो गया, here it's done. और नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है होने दो, सॉरी होने दो, होने दो। आप देखो क्या होगा ये। अब होने के अलावा आप कुछ और भी लगा सकते हैं, पकने दो, खेलने दो, रोन दो, रोने दो, रोने दो, मरने दो, मरन दो, चलो जो भी है। अब इस तरह के वाक्य कैसे बनाएंगे? इस तरह के वाक्य बनाने के लिए आपको एक छोटा सा फॉर्मूला चाहिए और वो है let it be done, let it be done. अब ये तो हो गया होने दो की English, let it be done. Do माने होना होता है ना, तो यहां थर्ड फॉर्म लगानी है, let it be done. अब हम अलग-अलग ट्राई करेंगे। पकने दो, अब डन हटा के कुक की third form, let it be cooked, let it be cooked. खेलने दो, let it be played, अरे मरने दो, let it be died, ठीक है। ऐसे आप बनाइए, देखो कितने काम आते हैं ये डेली लाइफ में। नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है Khuja do. हाय हाय हाय, ये बहुत बढ़िया, सुनो, Khuja do. आप देखो कहीं भी खुजाने की बात हो, आप कैसे बनाएंगे? कवर पर Khuja do, पैर पर Khuja do, हाथ पर Khuja do, गाल पर Khuja do, गा-, Khuja do, घमोरी घमोरी आ गई। इसे इंग्लिश में कैसे बनाएंगे? इसे इंग्लिश में बनाएंगे scratch on, खत्म, आ, आ, खत्म नहीं हुआ, ये फॉर्मूला है। अब आप ऑन के आगे उस बॉडी पार्ट का या उस जगह का या कोई भी चीज जहां खुजाने की बात हो रही है, सोफे पे खुजा तो सोफे का नाम लिख दो, उस चीज का नाम लिखेंगे जिसे खुजाना, खुजवाने को कह रहे हैं आप। क्या कह रहा हूं मैं, चलो सुनो। अब जैसे कहना है कमर पर Khuja do या मेरी कमर पर Khuja do, scratch on my back, my back मेरी कमर। अब आप बनाए scratch on my leg, scratch on my head, scratch on my PP, हर जगह पे। ओके गाइस, तो आज के लिए इतना ही है, होमवर्क लेके जाना। तो आज के इस क्लास में मैंने आपको ढेर सारे ऐसे वाक्य बताए जो हमारी डेली लाइफ में कितने काम आ सकते हैं और इनका पैटर्न थोड़े से फनी स्टाइल में देसी भाषा में मैंने सिखाने की कोशिश की है। अब आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है, लगाओ।
यहां पर कुछ वाक्य आप देख रहे होंगे, ये उसी पैटर्न पर आधारित हैं जो मैंने आज आपको सिखाया, इनकी इंग्लिश बनाई है। इंग्लिश ट्रांसलेशन को वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर पोस्ट कर दीजिए नीचे, और मैं आपके आंसर को चेक करूंगा और उसको लाइक और हार्ट जरूर दूंगा। और एक दूसरे के आंसर को भी देखा कीजिए, किसी के में गलती दिखे तो आप उनकी हेल्प किया कीजिए, उन्हें कमेंट में ही बता दिया कीजिए। और हाँ, एक छोटा सा काम साथ साथ यह है कि इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में होमवर्क के अलावा कमेंट जरूर करना है आपको। अगर होमवर्क ना भी करें आप, कमेंट में कुछ भी आप अपने बारे में लिख दीजिए, दो चार बातें जरा मैं भी सुनूं आपके बारे में, या किसी टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं तो वो टॉपिक के बारे में लिख दीजिए, जरूर करना प्लीज, मैं आपका वेट करूंगा। चलिए गाइस, मिलता हूं आपसे अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। आप जाओ इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना, जाते जाते एक टुच्चा सा लाइक देकर जाना।